Bihar के प्रमुख पर्यटन स्थलों के साथ साथ छोटे टूरिस्ट डेस्टिनेशन की सूरत अब जल्द ही बदलने वाली है। जी हां, बता दें कि सरकार यहां पर्यटकों की संख्या बढ़ाने के लिए लगातार प्रयास कर रही है। इसके लिए इसी कड़ी में अब राज्य सरकार द्वारा नई पर्यटन नीति भी बनाई गई है, जिसके लागू होते ही कई प्रकार के पर्यटक सुविधाएं विकसित की जाएंगी। Bihar की इस नई पर्यटन नीति को उद्योग विभाग ने मंजूरी दी दी है। इस नीति को अभी कैबिनेट से मंजूरी मिलने का इंतजार है। कैबिनेट से मंजूरी यदि मिल जाती है तो उसके बाद इसे लागू कर दिया जाएगा। इस नीति के बारे में अगर हम आपको बताएं तो हर तहत पर्यटन स्थलों पर सुविधाएं विकसित करने के लिए राज्य सरकार की ओर से अनुदान भी दिया जाएगा। Bihar में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए नई पर्यटन नीति को 7 सेक्टरों में बांटा गया है। इसके जरिए पर्यटन स्थलों पर होटल, रेस्टोरेंट और रिजॉर्ट को बढ़ावा देने के लिए सरकार अनुदान भी देगी। इतना ही नहीं, अगर कोई पहले से बने होटल को 4 स्टार होटल में तब्दील करना चाहता है तो वो भी मदद की जा सकती है। इस नीति में राजमार्गों के किनारे पर्यटन सुविधाओं के विकास, कैंपिंग साइट और सहायक खेलों जैसी सुविधाओं के लिए सहायता का प्रावधान किया जाएगा। इसके तहत पहले चरण में राज्य के 21 जिलों के 64 पर्यटन स्थलों को विकसित किया जाना है। इन पर्यटन स्थलों में आसपास के भी स्थलों का विकास किया जाएगा। बता दें कि Bihar में सबसे ज्यादा पर्यटक धार्मिक और ऐतिहासिक स्थलों का भ्रमण करने के लिए आते हैं, लेकिन राज्य सरकार अब इको टूरिज्म, ग्रामीण पर्यटन, सहायक यानी कि एडवेंचर पर्यटन, सांस्कृतिक पर्यटन आदि को बढ़ावा देने की योजना बना रही है। इसके लिए वेलनेस और योग केंद्र का निर्माण होना है। रिवर क्रूज संचालन, थीम पार्क, मनोरंजन क्षेत्र जैसे कई मनोरंजन पार्क संचालित करने वालों को सहायता प्रदान की जाएगी, जिसका विचार किया जा रहा है। बताते चले कि राज्य के जिन स्थलों पर पर्यटन सुविधाएं विकसित की जानी है उसमें नालंदा, बोधगया के पर्यटन स्थलों के अलावा बेगूसराय में कांवर झील और जयमंगलागढ़ भी शामिल है। साथ ही जहानाबाद में बनावर की पहाड़ी, बीबी कमाल का मकबरा और बराबर गुफा भी शामिल है। मुंगेर में भीम बांध और मुंगेर किला है। सारण में आमी दरबार है। चिरांद और हरिहर क्षेत्र भी शामिल है। पूर्वी चंपारण की अगर बात करें तो इसमें केसरिया, अरेराज और खेल जन्मस्थली और लेक टाउन भी शामिल किए गए हैं। वहीं पश्चिमी चंपारण में भितिहरवा गांधी आश्रम है। साथ ही रोहतास की अगर बात कर ले तो रोहतास में धुआं कुंड, रोहतासगढ़ किला, मांझर कुंड, तुतला भवानी झील, कशिश वाटरफॉल, शेरशाह का मकबरा, इंद्रपुरी डैम आदि शामिल है। तो जल्द ही सरकार अब इन सभी पर्यटन स्थलों को और भी ज्यादा खूबसूरत बनाने की ओर बढ़ने वाला है।